जम्मू कश्मीर की घर्मियों की राजदानी श्री नगर देश का एक प्रमुक परेटन स्थल है यदि आप धर्ती का स्वर्ग अर्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्री नगर केसे पहुँचे ये आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्री नगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सडक और वायू मार्क के जरी ही पहुचा जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्री नगर डलजील, खुपसरत गार्डन और हाउसबोट के लिए प्रसिद्धे श्री नगर में इस्तिद्ध डलजील, चारो वोर से मुगल गार्डन से गिरिये और इसमें हाउसबोट इस्तिते तता शिकारे चलते हैं गोर्तलब है कि श्री नगर सडक मार के जरी ये पुरे देश से जुड़ा हुआ है श्री नगर बस के जरी आसानी से पहुँचा जा सकता है श्री नगर तक दिल्ली, पंजाब, हर्यना, आदि कई शहरों से सीधी बस सेवा है इसके लावा जम्मू शहर से भी सीधी बस सेवा श्री नगर के लिए है सड़क के रास्ते अगर आप श्री नगर जा रहे हैं तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा श्री नगर दिल्ली से लगबक 859 किलोमेटर दूरे तथा दिल्ली से श्री नगर का बस का किराया लगबक 1250 रुपए है तथा 18-19 गंटे का समय यादरा में लगता है इसी प्रकार जम्मू से श्री नगर 246 किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रुपए है बस दौरा जम्मू से श्री नगर पहुँचने में लगबक 7.5-8 गंटे का समय लगता है सड़क मार्ग से श्री नगर जाने में हाला कि समय जादा लगता है लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी ठकान मिटा देती है ऐसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुथ आप हवाय यात्रम नहीं उठा पाएंगे आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं परंतू जम्मू से श्रीनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रीनगर तक रेल सेवा नहीं है श्रीनगर बस इस्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सी से आपकी होटल या हाउस बोर्ट तक पहुंश सकते हैं आटो रिक्षा का किराया बहुत कम होता है जो की दूरी के आधार पर लिया जाता है एरोप्लेन से श्रीनगर पहुँशना थोड़ा सा महेंगा ज़रूर है लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यही है श्रीनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शहर से उड़ान सिवा उपलब दे एरोप्लेन के जरिये दिल्ली से नौन स्टा फ्लाइट से श्रीनगर पहुँशने में करीब देड़ घंटा लगता है यदि आप दो से तीन महेंगे पहले फ्लाइट का टिकेट बुक करा लेते हैं तो दिल्ली से श्रीनगर का नौन स्टा फ्लाइट का किराया केवल 25 से 3000 रुपे पड़ता है यदि आप वन या टू स्टा फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा एरोप्लेन से जाने में आपका भहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रीनगर जाईए एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया आदी, एरलाइंस, दिल्ली से श्रीनगर के लिए प्रती दिन कई उडाने संचलेट करती है श्रीनगर एरपोर्ट पर उतरने के बाद आपको अपने होटल अत्वा हाउस बूर्ट तक जाने के लिए टेक्सी करनी पड़ेगी क्योंकि आटो रिक्षा तथा बस आपको एरपोर्ट पर नहीं मिलेगी श्रिनगर एरपोर्ट से श्रिनगर सिटी अत्वा डल जिल तक का टेक्सी का किराया 700 से 800 रुप है आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तता टेक्सी वालों की मोनोपोली है श्रिनगर की डल जिल के हाउसबोर्ट में कुछ समय न बिताना चाहे आप हाउसबोर्ट को एक दिन के लिए अनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रिनगर पहुँचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउसबोर्ट बुक कर सकते हैं Houseboat का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है। कुछ luxury houseboat का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है। आप अपने बजट के अनुसार houseboat चुन सकते हैं, यदि आप online houseboat बुक करते हैं, तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा, क्योंकि online sites बहुत भारी discount देती हैं, आप श्रीनेगर में पहले दिन होटल की बजावई houseboat ही बुक करें. houseboat पर आपको breakfast, lunch तता dinner की भी सुविधा मिलेगी, परन्तो आप houseboat पर केवल breakfast का ही package ले, क्योंकि houseboat का खाना ज्यादा अच्छा, तता hygienic नहीं होता है, डल जिल के किनारे कई अच्छे wage तचा non wage restaurant है, आप houseboat की बजाए वहाँ lunch या dinner करें. houseboat पर check-in करने के बाद, आप houseboat पर चाय, अत्वा coffee के साँ, डल जिल को निहार सकते हैं, तता houseboat पर घूम सकते हैं, शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते हैं, शिकारा छोटी नाव के समान होते हैं, एक घंटे की शिकारा राइट की cost साड़े 500 रुपे ह होती है, यदि आप दो घंटे शिकारे पर घूमते हैं, तो cost 800 रुपे होती है, यह cost पूरे शिकारे की होती है, एक शिकारे पर अधिक्तम 4 लोग बेट सकते हैं, तता यदि आप 4 से ज़्यादा सदस हैं, तो आपको 2 शिकारे के राइट पर लेने होंगे, शिकारा आपको house पर ही ड्रॉप करेंगे, इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन पर याद रहेगी, आप house बोट के लावर शिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं, सेकडो शिकारे टूरिस्ट के इंतजार में डल जिल के किनारे पर यह रिस्टोरेंट डल जिल में house बोट की श्रंखला के पास इस्तिते, रात में आप house बोट से श्रिनगर की खुबसूरती नहा रहें, उसके बाद आप house बोट में रेस्ट करें, इस प्रकार आपका खुबसूरत कश्मीर में पहला दिन समापत होता है दूसरे दिन आप सुभा house बोट पर breakfast करें, तथा अपना सामन पेक करें, तथा पहलगाओं के लिए प्रस्थान करें house बोट से आप नाव के द्वार किनारे पर आएं, तथा किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रहती हैं, उनमें से एक को आप पहलगाओं जाने के लिए बुक करें श्रिनगर से पहलगाओं की दूरी लगबग 152 किलोमेटर है, तथा टेक्सी का किराया 2500 रुपे है टेक्सी वाला आपको रास्ते में कई खुबसूरत साइट्स जैसे की अवन्तिपूर रुइन्स दिखातावा ले जाएगा अवन्तिपूर रुइन्स ग्यारो सो साल पुराना राजा अवन्ति वर्मन द्वारा निर्मीद भगवान विश्नु का मंदिर है हाला कि यह मंदिर टूट फूट गया है परन्तु फिर भी देखने लायक है पहलगाओं पहुँचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे धाबे पर लंच कर लें आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनगर से 10 बजे सुबह पहलगाओं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तथा सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3-3.5 बजे तक आराम से पहलगाओं पहुच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महाँ जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं इसके बाद आप पेमेंड देकर टेक्सी वाले को छोड़ दे तता होटल में चेक-इन करें शाम की चाई या काफी आप होटल के बाहर लान में बरफिले पहाडों को देखते होए पिए यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टेहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समाप्त होता है तीसरे दिन सुभर पहल गाओं में अपने होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी वेत्वा वेली तथा अरुवेली गले टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनो स्पोर्ट को गुमाने का टेक्सी का किराया पंदरा सो रुपे से आठा सो रुपे की बीच है पहल गाओं से चंदनवारी केवल पंदरा किलुमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुपसरत स्पोर्ट है जहां से उंचे पहाड जूनते पेड और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहाँ अप्रिल से अक्टूबर के महीने में आते हैं तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं आप यहीं इस्तित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप बेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमंटिक फिल्म आई थी जिसमें सनी देवल और अमरता सिंग एक साथ नजराये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाड़ियों से गिरी यह घाटी पहलगाओ और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मार्ग अमरनात मंदिर को भी जाता है यह एक खुबसुरत और बेहद आकरशक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बर्फिली चोटियों से गिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाईएगा आरू वेली एक महतपूर्ण परेटक स्थले इस वेली के बीचो बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है यहां आप हार्स राइडिंग ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको स्वीटजर लेंड जैसा अनुबह होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं आरू वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरू वेली के बाद आप पहल गाउं गोमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रेकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकलें पहलगाओं से गुलमर्ग की दूरी 140 किलोमेटर है तथा पहलगाओं से गुलमर्ग पहुँचने में 4 से 4.5 घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग के लिए टेकसी मिल जाएगी होटल वाले ततकाल टेकसी पुला देते हैं टेकसी का किराया 2500 से 3000 रुपे के बीच होता है आप बारगेन करके टेकसी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुबह 10 बजे भी पहलगाव से गुलमर्ग के लिए निकलते हैं तो आप धाई बजे तक गुलमर्ग पहुँच जाएंगे आप चाहें तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं या आप गुलमर्ग पहुँचकर अपनी होटल में लंच कर सकते हैं यदि आपने गुलमर्ग के लिए आनलाइन होटल बुक की है तो वह आपको बहुत सस्ति पड़ेगी परन्तु गुलमर्ग पहुँचकर यदि आप होटल सर्च करते हैं तो होटल वाले बहुत ज़्यादा रेड़ बताएंगे जो तीन हजार से चार हजार रुपे तक भी हो सकता है जबकि आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको पंदरा सो रुपे में रुम मिल जाएगा पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महेंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहां के होटल आनलाइन ही बुक करें अनित्था यह होटल वाले आपको लूट लेंगे गुलमर्ग में होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के बाहर प्रकर्टी की गोद में चाई नाशते का आनन ले तदा कुछ देर होटल के बाहर पेधली गुलमर्ग घुमाए रात में होटल में डिनर करके सो जाएं इस प्रकार आपका कश्मीर में चोथा दिन समाप्त ह अगले दिन अर्थत पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्रेक्फास्ट करने के बाद केवल कार राइड के लिए जाए जिसे कश्मीर में गंडोला राइड केते हैं आप पोणी अर्थत घोड़े पर बेटकर गंडोला राइड के टिकेट काउंटर अर्थत starting point तक भी जा सकते हैं आप गंडोला starting point तक अपनी hotel से पेदल भी जा सकते हैं यहां केवल 20 मिनट में पेदल पहुंचा जा सकता है आप अपने बच्चों को घोड़ा पर बिठा सकते हैं यहां पर आपको टेक्सी करने की कता ही जरुवत नहीं है गंडोला राइट के दो फेज होते हैं पहला फेज गुलमर्ग से कुंगदूर का होता है इसका किराया 740 रुपे है सेकेंड फेज कुंगदूर से अपरवात तक का होता है इसके किराया 950 रुपे होता है यहां किराया आने तथा जाने दोनों और का मिला कर होता है यहां कुल 100 केबल कार है एक केबल कार 6 लोगों को ले जाती है केबल कार पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है इसमें 9 मिनट का समय लगता है यदि आप सेकेंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते है तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगबग 12 मिनट लगते है गंडोला राइट से फेज वन या फेज टू पर उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉय किया जा सकता है अब परिटो के मन में यह सवाल उठता है कि फेज वन पर जाए या फेज टू पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुलमर्ग आते हैं तो ही आपको फेज टू तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों में फेज टू पर ही बर्फ मिलती है तता महीं पर स्नो एक्टिविटीज जैसे स्किंग, स्नो बाइकिंग आदी होती है इन तीन महिनों में फेज वन पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों में फेज वन तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी स्नो एक्टिविटीज फेज वन पर ही होती हैं फेज टू पर नहीं कुंगदूर अत्वा अपरवात में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत जादा थक जाएंगे एक महितमन बाद गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश बर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको स्नो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा तथा वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवाथ में अन्य जगह पर बर्फ पहाड़ों पर रहती है जहां जाना संबव नहीं है केवल गुलमर्ग में ही आप गर्मियों में बर्फ को हाथ से चू सकते हैं छटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल 50 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 1500 से 800 रुपे के बीच है तता गुलमर्ग से श्रीनगर पहुंचने में 1.5 से 2 घंटे का समय लगता है श्रिनगर पहुचकर आप होटल बुक करें श्रिनगर में होटल का किराया कम होता है जो 1000-1500 रुपे के बीच होता है यदि आपने online होटल बुक कर रखिए तो आपका होटल बुकिंग का समय बचेगा श्रिनगर में होटल दो दिन के लिए बुक करें होटल में चेक इन करने के बाद आप टेक्सी बुक कर सकते हैं या आटो रिक्षा से श्रीनगर लोकल साइट सीन कर सकते हैं यदि ट्यूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्य देखने जाएगा यहाँ गार्डन अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि ट्यूलिप फ्लावर साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप श्रीनगर में चश्मेशाही, निशानदबाग तता शालिमार बाग घुम सकते हैं इन तीनों बागों को ही समिलित रूप से मुगल गार्डन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग डल जील के किनारे ही इस्थित है इसके बाद आप श्रीनगर में डल लेके किनारे इस्थित किसी अच्छे रिस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकराचाय टेंपल देखने जाएं लोटते समय आप श्निगर का हार्ट कहलाने वाला लाल चोक देखें तथा यदि आप शॉपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी कभी शुकरवार के दिन पत्थर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्तिती हो तो आप लाल चोक को देखना इस्तागित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित हैं इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थाथ सातवे दिन आप जल्दी ब्रिक्टफास कर लें तता टेक्सी बुक करके सोनमर्ग के लिए निकलें सोनमर्ग श्रीनगर से 81 किलमेटर दूर है तता सोनमर्ग पहुँचने में 3 घंटे का समय लगता है श्रीनगर से सोनमर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 2500 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाए ताकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुँच जाए सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते है सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन्द उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें सोनमर्ग में घूमने के लिए 5-6 गंडे का समय काफी होता है आप सोनमर्ग से वापस शिनगर के लिए शाम को 4 बजे निकल जाए ताकि आप अंधरा होने से पहले शिनगर वापस आ जाए सोन मर्ग से श्रिनगर का रास्ता रात में बहुत जादा सेफ नहीं है यदि आप जादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रिनगर के होटल से और जलती सोन मर्ग के लिए निकले सोन मर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप श्रीनगर में अपनी होटल में खाएं अथ्वा आप ब्ल लेक के किनारे स्थित रिस्टोरेंट में भोजन करें रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रिनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रिनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जर्नी इंजॉई करें अब हम आठ दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रिनगर तता रिटर्न श्रिनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का होटल तता हाउसबोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का साइट सीन तथा एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम 4 से भाग देते हैं तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शांदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिवेक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए चल्दी कश्मीर गूमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेज करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू